नमस्कार बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग सब? आज हम काफ़ी दिनों के बाद वीडियो के माध्यम से मिल रहे हैं और मैं आशा करता हूं कि आप लोग अपने अपने घर में बहुत स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और खुशहाल होंगे और सुरक्षित होंगे। तो जैसा कि मैं जानता हूं कि ये जो पाठ नौ है बापू का पत्र क्लास फिफ्थ वालों के लिए, तो ये जो आपका बापू का पत्र है, तो पहला जो पार्ट था, फर्स्ट पार्ट था, वो मैंने आपको पढ़ा दिया था, समझा दिया था, है ना, और वीडियो भी सेंड किया था एक्सप्लेन वाला। आज ये जो बापू का पत्र है पार्ट नौ, इसका मैं सेकंड पार्ट, मतलब जो बचा हुआ पाठ का शेष भाग है, वह मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। आप लोग अपनी अपनी बुक ओपन कर लीजिए। बुक का पेज नंबर है सेवेंटी सिक्स, जो कि Part-2 है, मैं आप आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। तो चलिए अब हम चालू करते हैं next part, page number seventy six. Let start. तो यहाँ तक हमने पढ़ा था कि आजकल तुम्हें अपनी बीमार माँ की सेवा का अवसर मिला हुआ है। रामदास और देवदास को भी तुम संभाल रहे हो। आमोद प्रमोद, आमोद प्रमोद का मतलब होता है हंसी मजाक, निश्चित आयु तक ही शोभा देते हैं। बारह वर्ष की उम्र के बाद बच्चों की, बच्चों को जिम्मेदारी और कर्तव्य का भान होता है, यानी उनको मालूम होता है कि हमारी जिम्मेदारी क्या है, हमारे कर्तव्य क्या होना चाहिए। उन्हें अपने आचार और विचार में सत्य और अहिंसा के, उन्हें अपने आचार और विचार में सत्य और अहिंसा के प्रयोग की चेष्टा करनी चाहिए। मतलब उनके व्यवहार में सत्य होना चाहिए, बिल्कुल किसी प्रकार का कोई कपट नहीं होना चाहिए। मैं जब तुमसे काफ़ी छोटा था तो मुझे स्वयं अपने पिताजी की सेवा करने में बहुत ही आनंद प्राप्त होता था। दूसरों पर निर्भर रहने की जगह अपने काम खुद करना अधिक सुखद होता है। यहाँ पर गांधी जी कह रहे हैं कि हमें अपने काम को स्वयं करना चाहिए, हमें दूसरों के ऊपर निर्भर यानी आश्रित नहीं रहना चाहिए। सही बात है। गांधी जी यहाँ पर हमको समझाते हुए कह रहे हैं कि हमारे जो खुद के काम हैं, हमारे जो स्वयं के कार्य हैं, हमारा जो स्वयं का वर्क है, वह जो कार्य है, वह जो वर्क है, हमें स्वयं करना चाहिए। हमें दूसरों के ऊपर आश्रित नहीं रहना चाहिए, क्योंकि क्या पता कि हम दूस जिसके ऊपर आश्रित हैं उस कार्य के लिए, वह कार्य, वह व्यक्ति, वह हमारा कार्य समय पर करके हमें देता है या नहीं, इस बात की गारंटी नहीं ली जा सकती। इसीलिए दूसरों के ऊपर हमें अपने कार्य को आश्रित नहीं रहने देना चाहिए। हमें अपना वर्क, हमें अपना कार्य स्वयं करना चाहिए। नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। काम की अधिकता से मनुष्य को घबराना नहीं चाहिए। सही बात है। काम कितना भी बड़ा हो, कितना भी कठिन हो, उस कार्य से मनुष्य को नहीं घबराना चाहिए, परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि मनुष्य के अंदर दिमाग नाम की ऐसे एक ऐसी चीज है जिसके चलते मनुष्य बड़े से बड़े कार्य को बहुत ही आसानी से संपन्न कर सकता है, कार्य को निपटा सकता है, कार्य को अच्छी तरह से कर सकता है। और ना ही यह सोचना चाहिए कि यह कैसे होगा। बिल्कुल सही बात है। जब कोई कार्य हमें दिया जाता है तो उसको हमको बहुत अच्छी तरह से करना चाहिए, किसी तरह से हमें घबराना नहीं चाहिए और यह भी नहीं सोचना चाहिए कि यह कैसे होगा और पहले क्या करूं। बहुत से व्यक्ति होते हैं जब उनको कोई कार्य किया, कार्य दिया जाता है तो सबसे पहले यह सोचते हैं कि यह कार्य होगा कि नहीं, और होगा तो सबसे पहले यह कार्य को मैं कैसे करूं कि यह निर्विघ्न निर्विघ्न रूप से संपन्न हो जाए, इसमें किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आए। मन शांत मन से विचार पूर्वक तुमने यदि सभी सद्गुणों को प्राप्त करने की चेष्टा की तो वे तुम्हारे लिए उपयोगी और मूल्यवान प्रमाणित होंगे। गांधी जी अपने बेटे को समझाते हुए कह रहे हैं कि जो महात्मा गांधी जी थे, जो हमारे बापू हैं, वे अपने बेटे को समझाते हुए कह रहे हैं कि क्या कह रहे हैं, एक बार ध्यान से सुनो, शांत मन से विचार पूर्वक तुमने यदि सभी सद्गुणों को प्राप्त करने की चेष्टा की तो वे तुम्हारे लिए उपयोगी और मूल्यवान प्रमाणित होंगे। मतलब कहने का गांधी जी अपने बेटे को समझा रहे हैं कि यदि तुम्हारे अंदर सभी प्रकार के सद्गुण हैं, विचार पूर्वक तुमने यदि सद्गुणों को अपनाया है या अपनाने की चेष्टा की है, हिम्मत की है, कोशिश की है, तो वो जो अच्छे गुण हैं वो तुम्हारे लिए मूल्यवान यानी बहुत ही अच्छे कार्य के लिए प्रमाणित होंगे। मुझे यह भी आशा है कि तुम रोज नियम पूर्वक प्रार्थना करते होगे। गांधी जी के अंदर एक ऐसी सोच है, एक ऐसी थिंकिंग है अपने बेटे के लिए कि वो कहते हैं कि मुझे यह भी आशा है कि तुम रोज नियम पूर्वक प्रार्थना करते होगे, मतलब भगवान की, ईश्वर की प्रेयर करते होगे। सूर्योदय से पहले उठकर प्रार्थना करना बहुत ही अच्छा है। देखो, बिल्कुल सही बात यहाँ गांधी जी अपने बेटे को बताते हुए कहते हैं कि हमको सूर्योदय से पहले उठकर हमको प्रार्थना करनी चाहिए, और क्योंकि सूर्योदय से पहले की गई प्रार्थना डायरेक्ट भगवान से हमको मिलवाती है, यह भगवान के पास हमारी प्रेयर को पहुंचा देती है, जो सुबह सुबह का समय होता है, सूर्योदय से पहले का समय। प्रयत्न पूर्वक एक निश्चित समय पर ही प्रार्थना करनी चाहिए। प्रयत्न प्रयत्न पूर्वक मतलब कोशिश करके। तो प्यारे बच्चों, प्रयत्न पूर्वक का मतलब होता है हम सबको कोशिश करके एक निश्चित समय, मतलब जो हमारा प्रार्थना करने का टाइम है, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, सुना होगा और प्रैक्टिकल में किया होगा कि हमारे स्कूल में प्रेयर का एक निश्चित समय होता है। उस समय पर ही सभी बच्चे कतार बना के, लाइन बना के भगवान की प्रेयर, भगवान की वंदना, भगवान से विनय करते हैं। तो गांधी जी कह रहे हैं कि नित्य प्रति दिन हमें भगवान की प्रार्थना करना चाहिए, प्रेयर करनी चाहिए, और जो वो समय है यानी वो टाइम है वह फिक्स होना चाहिए, एक टाइम ही प्रतिदिन होना चाहिए भगवान से हमें प्रार्थना करने के लिए, भगवान से हमें प्रेयर करने के लिए। यह नियमितता तुम्हारे यह नियमितता मतलब नियमित समय, नियमितता मतलब नियमित, तुम्हें अपने जीवन में आगे चलकर बड़ी सहायक सिद्ध होगी। मतलब गांधी जी अपने बेटे को समझाते हुए कह रहे हैं कि गांधी जी अपने बेटे को समझाते हुए कह रहे हैं कि यह नियमितता मतलब नियमित समय से की गई प्रार्थना, नियमितता मतलब नियमित समय से की गई प्रार्थना अपने जीवन में आगे चलकर बड़ी सहायक सिद्ध होंगी, मतलब आपको बहुत ही आगे बढ़ाएँगी, बड़े-बड़े कामों में वो तुमको सहायता करेंगी, बहुत बड़े-बड़े काम तुम बहुत आसानी से कर लोगे। क्यों? क्योंकि जब किसी भी चीज़ का एक रोटेशन होता है, रूल्स होता है, एक दिनचर्या होती है, एक समय की पाबंदी होती है किसी कार्य को करने के लिए कि इतने समय में हम यह कार्य कर ही लेंगे, इससे ना हमको ज़्यादा समय लगेगा ना कम समय लगेगा और इस समय हम यह काम पूरा कर ही लेंगे। तो कहने का मतलब यह है, कोई काम समय से किया हुआ हमारे लिए सहायक सिद्ध होता है। कहने का सीधे सीधे मतलब यह है कि कोई भी कार्य करने के लिए हमको समय फिक्स होना चाहिए। समय से किया हुआ कार्य, समय से की हुई पढ़ाई, समय से किया हुआ भगवान की प्रार्थना, वह हमारे लिए लाभदायक सिद्ध होती है। इसलिए कहते हैं time is money, time is money मतलब समय ही सब कुछ है, समय ही पैसा है। इसलिए प्यारे बच्चों, हम सबको टाइम के ऊपर चलना चाहिए, समय को पकड़ कर चलना चाहिए, समय को बर्बाद कभी नहीं करना चाहिए। टाइम से किया गया कोई भी कार्य हमारे लिए सिद्धि प्रदान करता है, या कहना चाहिए कि हमको सफलता दिलाता है। तो जहाँ तक है कोशिश करके हमको अपने कार्य को टाइम से कर लेना चाहिए। अतः मैं अंत में, यहाँ पर गांधी जी नेक्स्ट लिखते हैं, अंत में मैं प्रेम सहित, अंत में मैं प्रेम सहित यह पत्र समाप्त करता हूँ। गांधी जी अपने प्यारे बेटे को समझाते हुए ढेर सारी उसमें शिक्षाएँ दी और बहुत समय का सदुपयोग बताया, समय की कीमत बताई कि समय कितना मूल्यवान है, समय के रहते हुए हम कोई कार्य करते हैं तो हमको सफलता मिलती है, और समय के रहते यदि कोई हम, कोई हम कार्य नहीं करते तो हमें सफलता प्राप्त नहीं होती। तो गांधी जी समय का सदुपयोग सदुपयोग बताते हुए अपने बेटे को यह पत्र लिख रहे हैं। अंत में गांधी जी कहते हैं कि अंत में मैं प्रेम सहित यह पत्र समाप्त करता हूँ, मतलब पूर्ण करता हूँ, पूरा करता हूँ। तुम्हारा पिता मोहनदास करमचंद्र गांधी। गांधी जी का पूरा क्या नाम है? मोहनदास करमचंद्र गांधी। तो यहाँ पर लास्ट में लिखते हैं तुम्हारे पिता मोहनदास। तो प्यारे बच्चों, ये जो पाठ नौ है, इस पाठ नौ का नाम क्या है? बापू का पत्र। तो इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें समय का सदुपयोग करना चाहिए। प्यारे बच्चों, एक बार और ध्यान देंगे, इस पाठ से हमें क्या शिक्षा मिलती है? तो इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें समय का, टाइम का सदुपयोग करना चाहिए, जिससे हमको सफलता प्राप्त होती है। कभी भी हमें समय का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए, वरना हम कोई भी कार्य अच्छी तरह से नहीं कर पाते हैं। यदि हम समय का सदुपयोग करेंगे तो बड़े से बड़े कार्य हम निर्विघ्न रूप से अच्छी तरह से उसको कर सकते हैं और उसमें हमें सफलता प्राप्त होती है और सफलता हमारे चरण चूमती है, मतलब सफलता हमारे पैरों पर होती है। कब? जब हम किसी भी कार्य को टाइम से करेंगे। इसलिए प्यारे बच्चों, समय का हम सबको सदुपयोग करना चाहिए, ना कि दुरुपयोग। तो आप सभी बच्चों से मैं यही चाहूँगा कि आप लोग भी अपने समय का सदुपयोग करें और पढ़ाई करते रहें, जिससे जीवन में आगे बढ़ते रहें। तो प्यारे बच्चों, यह जो बापू का पत्र है, यह Part-2 पूरा हुआ। आप लोगों ने सुना, समझा और पढ़ा। तो थोड़ा मैं ये आप लोगों को शब्दार्थ के ऊपर एक्सप्लेन कर दूं। पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से का मतलब होता है पूरी तरह से। स्वास्थ्य का मतलब हमारा होता है सेहत। दृष्टिकोण का मतलब होता है सोचने का तरीका। दृष्टिकोण मतलब सबका अलग-अलग तरीका होता है। भान का मतलब होता है ज्ञान, ज्ञानवान। मूल्यवान यानी कीमती। सिद्ध यानी साबित। कहते हैं ना, ऐसी कोई बात है आपके पास जो साबित कर सकती है कि आप बहुत ही अच्छे व्यक्ति हैं।
भलमनसी यानी सज्जनता, कर्तव्य यानी करने योग्य कार्य, आमोद प्रमोद यानी मनोरंजन, हँसी मजाक, चेष्टा मतलब प्रयास, और नियमितता यानी नियम के अनुसार चलना मतलब समय के अनुसार कार्य करना। तो प्यारे बच्चों, ये जो Part-2 है बापू का पत्र, यह मैं आपको यहाँ पर पूरा समझा दिया, बता दिया, दिखा दिया। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.
હું આટલા વર્ષમાં મારી જે એન્ટ્રી હતી ને, મારી જે એન્ટ્રી હતી ને.